नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। भाई साहब यहाँ पे गांव के कुछ लोग थे तो हमने सोचा उनसे कुछ क्वेश्चन कर लिया जाए, लेकिन भाई लोग शर्मा रहे हैं यार, बोल नहीं रहे हैं, इसके चक्कर में इनसे कुछ क्वेश्चन करते बन नहीं रहा है। तो दोस्तों हम आ चुके हैं राजघाट के उस नदी पे जहाँ पे हम हमेशा की तरह आते हैं और बाढ़ का मुआयना करते हैं। तो आइए दोस्तों मिल के देखते हैं क्या बाढ़ फिर से आएगी या नहीं आएगी। सुबह जब हम सो के उठे तो हमने सुना भाई कि बाढ़ फिर से आ रहा है। मैं तो भाई एकदम सोच में पड़ गया क्योंकि अभी मान के चलो चार से पाँच दिन नहीं गुजरे थे और एक बाढ़ आई थी और समझ लो सारी की सारी फसलें पूरी ख़राब करके चली गई। चलो एक राहत वाली बात थी कि उसमें से कुछ फसल बच सकते थे, अगर पानी निकल जाता एक दो दिन के अंदर तो बच जाते। तो लोगों ने बोला कि भाई फिर से बाढ़ आ रहा है, तो हमें तो भाई विश्वास नहीं होने कहा सो क्या हो, हो सकता है भाई, बहुत सारी अफवाहें फैलती रहती हैं, कभी इसकी कभी उसकी। तो भाई हमने सोचा ये भी क्यों ना अफवाहें होगी। तो फिर शाम के टाइम जब और भी लोगों ने कहा तो हमने सोचा क्यों ना चल के देखा जाए। जब यहाँ के हम कुछ लोगों से पूछे गांव में कि अभी नदी बढ़ रही है या घट रही है, नदी का पानी जो है वो कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है, तो लोगों ने बोला भाई कल शाम के टाइम नदी की पानी एकदम कम था और पूरी रात के अंदर नदी का पानी बढ़ा है। तो एक बहुत ही ख़ास जानकारी मैं आपको बताना चाहूँगा। तो मैं आपको बता दूं, एक गुरु जी हैं हमारे सुरेश त्रिपाठी जी, जो कि पत्रकार हैं। उनके पास हमने जब फ़ोन किया तो उन्होंने बताया कि हाँ नदी में पानी छोड़ा गया है, वो भी चालीस सेंटीमीटर। उसका जो मीटर है वो शायद मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन कुछ पानी जो है छोड़ा गया है, क्योंकि जो पानी आप छोड़ा गया है वो समझ लीजिए खतरे के निशान से बहुत ही नीचे है। तो आप बेफिक्र हो जाइए, अगर कोई बाढ़ अगर आती है तो नॉर्मल रहेगी। अब बाकी ऊपर वाले की मर्ज़ी, अगर बारिश हो जाएगी तो भाई तो पानी की मात्रा तो बढ़ ही जाएगी। तो जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर लें, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो डालें तो आप तक सबसे पहले पहुँचे।